दोस्तों नमस्कार। इन दिनों Ireland के साथ भारत की सीरीज चल रही है टी ट्वेंटी मैचों की, जहां प्रसिद्ध कृष्णा ने और jasprit bumrah ने वापसी की और वापसी को बहुत अच्छे तरीके से अंजाम भी दिया। लेकिन अब जो तीसरा टी-20 मुकाबला होना है, क्योंकि भारत सीरीज जीत चुका है, तो अब कुछ प्रयोग आपको देखने को मिल सकते हैं। बहुत मुमकिन है कि यहां पर sanju Samson को रेस्ट दिया जाए और साथ ही jasprit bumrah को भी रेस्ट दिया जा सकता है, क्योंकि jasprit bumrah ठीक है लंबे समय बाद आए हैं, आ, लेकिन अब सवाल यह है कि एशिया कप के लिए भी वो टीम के ट्रम्प कार्ड साबित हों और वहां पर भी अब टीम प्रबंधन कह चुका है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहते, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ियों को जो है रोटेट करना चाहते हैं और रोटेशन जो है बहुत ही सही तरीका होगा खिलाड़ियों को अपनी इंजरी से बचाने के लिए। चार खिलाड़ी इंजर्ड हो गए थे और वो लौटे हैं एशिया कप के दल में, तो अब यहाँ पर जश जो है संभव है कि यशस्वी जायसवाल के साथ ruturaj gaikwad जो ओपन करेंगे वही टीम की कप्तानी करें। और हालांकि मैं समझता हूं कि चार ओवर की गेंदबाजी कोई बहुत ज़्यादा गेंदबाजी नहीं है, क्योंकि आपको दस ओवर गेंदबाजी करनी होगी एशिया कप में और वर्ल्ड कप में। तो मैं समझता हूं कि jasprit bumrah को जो सोर्सेज के हवाले से खबरें आ रही हैं, उनको रेस्ट देने की खबरें, आ, मैं व्यक्तिगत तौर पर तो इसके पक्ष में नहीं हूं और आप भी अपनी राय जरूर दीजिएगा इस कमेंट सेक्शन में जाकर कि क्या jasprit bumrah को रेस्ट दिया जाना चाहिए या नहीं देना, या उनको कंटिन्यू करना चाहिए। और जो टीम है वो मैं आपको playing XI बता देता हूं जो क्या हो सकती है तीसरे टी-20 मुकाबले की। यशस्वी जायसवाल, ruturaj gaikwad और फिर तिलक वर्मा, तिलक वर्मा के बाद jitesh sharma, क्योंकि sanju Samson नहीं होंगे तो वो विकेट कीपर के तौर पर वो जिम्मेदारी संभालेंगे। और आईपीएल में बहुत ही शानदार प्रदर्शन उन्होंने किया, शानदार बल्लेबाजी की। रिंकू सिंह जो कि सिक्सर किंग कहे जाते हैं, शिवम दुबे ऑलराउंडर के तौर पर, और फिर वाशिंगटन सुंदर और आवेश खान और मुकेश कुमार को भी मौका नहीं मिला है, तो प्रसिद्ध कृष्णा और bumrah की जगह पर इन दोनों खिलाड़ियों को टीम में खिलाया जा सकता है। और उसके बाद रवि बिश्नोई लेग स्पिनर के तौर पर, क्योंकि अभी तक अगर आप bumrah को देखें तो bumrah ने चार स्पेल की गेंदबाजी की है, चार विकेट चटकाए हैं और बहुत ही शानदार उनकी इकोनॉमी रही है चार दशमलव आठ सात की। और उसके अलावा जो प्रसिद्ध कृष्णा है उनके बारे में भी सितांशु कोटक ने कहा है कि उन दो, इन दोनों तेज गेंदबाजों ने काफी प्रभावित किया है अपनी गेंदबाजी से। उन्होंने भी चार विकेट चटकाए हैं, लेकिन उनकी इकोनॉमी सात दशमलव छह दो की रही है। तो अब जाहिर सी बात है कि क्या एक साथ दोनों खिलाड़ियों को रेस्ट दिया जाएगा या एक एक करके रेस्ट दिया जाएगा, क्योंकि अब ये डेड रबर मैच हो गया है, क्योंकि भारत सीरीज पर कब्जा कर चुका है Ireland के खिलाफ। क्या सोचते हैं आप, अपनी राय इस बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।